क्या आप भी चाहती हैं कि आपकी त्वचा से आपकी उम्र का पता ना चले, वो भी बिना कोई मेकअप किए? तो ये वीडियो खास आपके लिए ही है। आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही खास फेस पैक लेकर आई हूँ। इसे एक बार आप बना लेते हैं तो आप पूरे साल भर यूज़ कर सकते हैं, बार बार बनाने की कोई झंझट भी नहीं होगी। इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक कहावत ज़रूर याद आएगी, आम के आम और गुठलियों के दाम। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपके लिए कुछ ऐसा ही नुस्खा लेकर आए हैं। ऑरेंज देखकर तो आप समझ ही चुके होंगे कि आज ऑरेंज से रिलेटेड कोई नुस्खा मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके लिए त्वचा को निखारने वाला एक बहुत ही दिव्य ऐसा फेस पैक लेकर आई हूँ। यदि आप इसे बनाकर रख लेते हैं तो आप पूरे साल भर इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। यदि आप मेरे बताए तरीके से संतरे के छिलके का पाउडर बनाकर रख लेते हैं तो इससे तरह तरह के फेस पैक बनाकर अपने चेहरे को लगा सकते हैं और निखार सकते हैं, वो भी बिना कोई पैसे खर्चा किए। यदि आपकी त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ रही है, त्वचा पर सांवलापन छा रहा है, त्वचा का टाइटनेस निकल गया है, पिंपल्स हो रहे हैं, पिंपल्स के दाग पड़ रहे हैं, एक बार पिंपल्स हो जाने पर महीनों तक दाग नहीं जाते हैं, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस कहीं खो सा जाता है। यदि आपको भी ये सारी समस्याएं हो रही हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी लाभदायक होने वाली है। नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है।
बहुत अच्छी ये क्रीम हमारी बनकर तैयार हो गई है।
यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए।
आपको इसे फ्रिज में स्टोर करके रखना होगा। बाहर आप अगर इसे रखते हैं तो ख़राब हो।
संतरे के छिलके का पाउडर बनाने के लिए हमें क्या करना है, संतरों को अच्छे से धोकर पोंछ कर ले लेना है ताकि हमें साफ संतरे के छिलकों का पाउडर मिल सके। हमें एक जाली वाली एक छलनी ले लेना है या फिर कोई टोकरी ले लेना है। इसमें अभी हम संतरे के छिलके निकाल लेंगे। संतरे का क्या करना है, या तो संतरे को खा ले या फिर जूस बना ले। संतरे के छिलके के हमें छोटे-छोटे टुकड़े कर लेना है ताकि ये जल्दी से सूख जाए। अभी मैं आपके साथ संतरे के छिलके का पाउडर बनाने का पहला तरीका शेयर करने जा रही हूँ। इसके बाद मैं आपको एक दूसरा तरीका और बताने वाली हूँ। देखिए, इस तरह से हमने संतरे के छिलके के छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। इसे अभी यदि आप धूप में सुखाना चाहते हैं तो धूप में सुखाइए। धूप में सुखाने के लिए आपको दो से तीन दिन लग जाएंगे, लेकिन यदि आप इसे छाँव में सुखा सकते हैं तो और भी अच्छी बात है। छाँव में सुखाने के लिए आपको पाँच से छः दिन लग सकते हैं। चलिए इसे मैं सूखने के लिए छोड़ देती हूँ। लीजिए, संतरे के छिलके सूख कर तैयार है। इस तरह से यदि हम इन्हें तोड़कर देखते हैं तो देखिए बहुत ही आसानी से ये टूट रहे हैं। इसी तरह से सूखे हुए छिलके हमें चाहिए। यदि ये छिलके अच्छे से नहीं सूखे हैं तो आप क्या करें, इसे दरदरा पीस कर फिर सूखने के लिए रख दें। इसके बाद इसका पाउडर बनाएं। लेकिन हमारे संतरे के छिलके बहुत अच्छे से सूख चुके हैं। इसे अभी हम मिक्सर के जार में डालेंगे और इसका बहुत ही फाइन पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। इस तरह से हमने संतरे के छिलके को अच्छे से पीस लिया है और इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है।
चलिए इसे कैसे स्टोर करना है यह भी आप जान लीजिए। आपको कोई भी एयर टाइट कंटेनर ले लेना है, इसमें इस पाउडर को अच्छे से भर देना है और ढक्कन लगा कर रख देना है। आप इस पाउडर को बिना फ्रिज में रखे ही एक साल तक यूज़ कर सकते हैं। संतरे के छिलके का पाउडर आपको किस तरह से यूज़ करना है, इसे यूज़ करते समय कौन सी सावधानियाँ रखनी चाहिए तथा इसका असर आपकी त्वचा पर हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये आपको कैसे पहचानना है, इसके बारे में सारी जानकारी मैं वीडियो में आपको देने वाली हूँ। आप इस वीडियो को छोड़कर कहीं भी मत जाइए। अब एक दूसरा तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ संतरे के छिलके का पाउडर बनाने का। इस तरह से बना हुआ पाउडर आप बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बच्चों की सावली स्किन को फेयर बनाने के लिए ये बहुत ही इफेक्टिव होता है। संतरे को लेकर इसे अच्छे से धो ले और इसे कद्दूकस कर ले। इसकी जो ऊपर की ऑरेंज स्किन है केवल उसे ही कद्दूकस करें, सफ़ेद पार्ट को कद्दूकस ना करें। इसे प्लेट में इस तरह से पतला पतला फैला दे और घर में ही इसे सूखने दे। जब ये पूरी तरह से सूख जाए तो इसे पीस कर किसी एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करें। चाहे तो बच्चों के लिए या फिर आपके लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही इफेक्टिव होता है।
अभी हमारे पास ताज़े संतरे के छिलके हैं कद्दूकस किए हुए, तो चलिए इसी से पहला फेस पैक बनाते हैं।
दो चम्मच फ्रेश ऑरेंज कद्दूकस किया हुआ जो छिलका है वो एक कटोरी में ले लेना है। इसमें अभी हम दो चम्मच गुलाब जल डालेंगे और एक चम्मच भर के ग्लिसरीन डालेंगे। इसे अच्छे से मिला दें। अभी इसे रात भर ऐसे ही छोड़ दें। अगली सुबह इसे किसी छलनी की मदद से छान लें और इसका जो सारा जूस है वो सेपरेट कर लें। इसमें अभी हम एक चम्मच भर के नारियल का तेल डालेंगे। यदि आपके पास जैतून का तेल है, बादाम का तेल है तो आप कोई भी तेल इसमें डाल सकते हैं। तेल डालने के बाद इसे बहुत अच्छे से फेंटें। हमें इसे एक क्रीम की फॉर्म में लेकर आना है। देखिए इस तरह से ये क्रीम बनकर तैयार हो गई है। अगर आपकी त्वचा काफ़ी रूखी है तो आप इसमें थोड़ा सा शहद डाल सकते हैं। अभी हमारी ये जो क्रीम है लगाने के लिए तैयार है। लगाने से पहले आपको क्या करना है, त्वचा को अच्छे से धो लेना है, पोंछ लेना है। साफ त्वचा पर ही इसे अप्लाई करें। आप अपनी त्वचा पर रात भर इस क्रीम को अच्छे से लगा कर रखें। हल्के हाथों से इस तरह से मसाज करें। चेहरे पर, हाथ, पाँव पर, पूरी बॉडी पर भी इसे लगा सकते हैं। देखिए इस तरह से लगाकर आपको रात भर छोड़ देना है और सुबह नहाते समय आप इसे धो लीजिए। एक से दो यूज़ करने के बाद ही आप अपनी त्वचा पर बहुत ज़्यादा निखार पाएंगे और त्वचा में बदलाव पाएंगे। इस फेस पैक को बनाकर आप फ्रिज में एक हफ्ते तक स्टोर कर सकते हैं और इसे सप्ताह में तीन दिन आप अपने फेस पर लगाएं। इस फेस पैक को लगाने के बाद आप देखेंगे आपकी त्वचा में वो निखार आएगा जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। इसके आगे सारी महंगी महंगी क्रीम भी फेल लगेगी आपको। चलिए अभी हम दूसरा फेस पैक बनाना शुरू करते हैं। एक कटोरी में एक चम्मच संतरे के छिलके का पाउडर हमें लेना है। इसमें अभी हम डालेंगे एक चुटकी हल्दी। हल्दी हमारे स्किन को निखारने का काम करती है। इसी के साथ हल्दी नेचुरल ब्लीच का काम करती है जो हमारे त्वचा को निखारने में काफ़ी मदद करती है। आप चाहे तो इसमें एक चुटकी केसर भी डाल सकते हैं।
अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। नींबू में विटामिन सी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जिससे हमारी त्वचा को ये नरिश करता है। अभी हम इसमें डालेंगे कच्चा दूध। कच्चा दूध हमें इतना डालना है जिससे कि हमारी फेस पैक की कंसिस्टेंसी एडजस्ट हो जाए। अभी हम इसमें एक चम्मच भर के शहद डालेंगे। शहद हमारी त्वचा की नमी बनाए रखता है। अगर आपकी त्वचा काफ़ी रूखी हो रही है तो आपके लिए शहद काफ़ी लाभदायक हो सकता है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएं। यदि ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा है तो इसमें कच्चा दूध थोड़ा सा और मिलाएं और इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करें। अभी हमारा फेस पैक बनकर तैयार है। चलिए इसे कैसे यूज़ करना है अभी मैं आपको ये बता देती हूँ। फेस पैक लगाने से पहले चेहरे को अच्छे से धो ले, पोंछ ले, इसके बाद इस फेस पैक को लगाएं। फेस पैक लगाते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है, चाहे कोई भी फेस पैक क्यों ना हो, लगाते समय हमेशा नीचे से ऊपर की ओर आपको लगाना है, जिससे कि हमारी त्वचा पर इसका ज़्यादा इफेक्ट होता है। इस तरह से फेस पैक लगाने के बाद आपको इसे 15 से 20 मिनट तक सूखने देना है। जब आप इस फेस पैक को लगाएंगे तो आपको आपकी त्वचा पर थोड़ी सी झनझनाहट महसूस होगी। बिल्कुल भी नहीं डरना है आपको। इसका ये मतलब है कि ये फेस पैक आपकी त्वचा पर असर कर रहा है। आप इसे ऐसे ही रहने दें और सूखने दें। जब ये फेस पैक सूख जाए तो इसे ठंडे या फिर हल्के गुनगुने पानी से धो लें और कोई भी मॉइस्चराइज़र आप लगा कर रख सकते हैं। आप इस फेस पैक को सप्ताह में दो से तीन बार लगा सकते हैं। एक दिन छोड़कर आप इसे लगाएं, रोज़ाना ना लगाएं। एक से दो यूज़ में ही आप देखेंगे आपकी त्वचा काफ़ी उजली और निखरी नज़र आएगी और बहुत ही जल्द आपके पिंपल्स के दाग निकल जाएंगे। बार बार पिंपल्स होने की समस्या समाप्त हो जाएगी, आपकी त्वचा की झुर्रियाँ निकल जाएगी, सांवलापन निकल जाएगा। आप अपनी उम्र से 20 साल छोटे लगने लगेंगे, जिससे आपकी त्वचा से आपकी उम्र का पता नहीं चलेगा। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस असरदार नुस्खे से लाभ हो सके। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।